हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे य्टूब चैनल में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपने एमेल आईडी का पासवर्ड कैसे पता कर सकते हो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तो आएए हम आपको बताते हैं कैसे आपको क्या करना होगा जिस इससे आप डिरेक्टली अपने email id का password भूल गए हो तो पता कर सकते हो तो आईए हम आपको बताते हैं कैसे आपको क्या process करना होगा तो इसके लिए आपको अपने YouTube को open कर लेना होगा जैसे देश सकते हैं हमने अपने YouTube को यहां से open कर लिया open करने के बाद आप में कुछ इस तर password change करना चाहते हैं उस email id को आपको directly select कर लेना होगा तो चलिए हमने इस email id का जो password आपको इस तरह का option आप में देखने को आ जाएगा इसके बाद आपको यहां पर पस्वार्ट लिखा हुआ आ जाएगा इसके बाद आपको यहां पर पासवर्ट लिखा हुआ आ जाएगा इसके बाद आपको यहां पर पासवर्ट लिखा हुआ आ जाएगा इसके बाद पर आपको किलिक करना होगा किलिक करने के बाद आप में देश सकते हैं आपको वेट करना है देश सकते हैं इसके बाद आप में कुछ इस तरह का आपस नाम में देखने को आ जाएगा इसके बाद आपको यहां पर करा इंटर यूर्ट पासवर्ड तो आप पासवर्ड भूल तो आपको करना क्या होगा आपको फॉर्गेट पासवर्ड वाले आपको किलिक करना होगा चलिए फॉर्गेट पासवर्ड वाले आपको किलिक करना है यह आपको मुबाइल में लॉक लगा है जो भी उस लॉक को आपको डिरेक्ट ली आपको पासवर्ड डाल के खोल लेना है कि चलिए अपने mobile का password डाल को यहां से open कर लेते हैं सेकुरिटी के लिए यहां पर आपका password मांगता है कोई दूसरा उपीर नहीं करा इसलिए आपको यहां पर mobile का pattern और password मांगता है तो आपको खोल लेना है इसके बाद आपने कोच इस तरह का option आप में देखनों को आ जाएगा इसके बाद आपको करना क्या होगा है आपको यहां पर skip का option दिख रहा है इस वाले option पर आपको डिर्ट लिक करना होगा जैसे देख सकते हैं हमने इस वाले option पर click कर दिया क्लिक करने के बाद आपको wait करना है इसकी बाले option पर क्लिक करने के बाद आप में देश सकते हैं इस तरहां का option आप में देखने को आजाएगा इसके बाद आपको करनinä का होगा आपको अफने 8 evolved create करना है तो चलिए हम password को create कर लेते हैं फिर हम आपको बताते हैं तो जैसे आप देख सकते हैं हमने आप पर new password create कर लिया एट अंका तो ऐसे आपको भी password create कर लेना है दोनों में इसमें confirm के लिए आपको कह रहा है तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पर हमने new password बना इसके बार हमने दुबारा है आपर वही वाला password confirm करने के लिए select कर दिया select करने के बार आपको यहाँ पर change password वाले option पर आपको directly click करना है click करने के बार आपको wait करना है और दे सकते हैं यहां से आपका जो password है आप चेंज हो गया जैसे आप दे सकते हैं और आप पता भी कर सकते हैं कि हमारा यह password है और जो आपने new password गुनाया इसको आप याद कर लिजेगा तो ऐसे ही आपने email id का password आप पता कर सकते हो तेदी आपको हमारे वीडियो आपको वच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूब लाइक करिएगा और हमारे च आपका password चेंज हो गया तो धन्यवाद दोस्तों